हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Maryam, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे मालपुए। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनकर तैयार होते हैं। क्विक और इजी रेसिपी है। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। हमेशा की तरह रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पैन में एक कप दूध ऐड करेंगे। दूध को गर्म कर लेंगे। दूध गर्म हो चुका है। अब हम दो सौ पचास ग्राम मावा ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने फीका मावा लिया है। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, दूध में मावा घुल चुका है। अब इसे बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें एक से दो कप मैदा लेंगे। इसे मिक्स करते हुए बैटर रेडी करेंगे। एक कप दूध लेंगे। दूध को थोड़ा थोड़ा सा बैटर में ऐड करेंगे। देखिए, बैटर अच्छे से रेडी हो चुका है। बैटर को हमें मीडियम ही रखना है, ना ज़्यादा हार्ड ना ज़्यादा soft. One tablespoon yellow food colour, एक कप शक्कर डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छे से कलर मिक्स हो चुका है। अब हम चाशनी रेडी करेंगे। पतीली में दो से तीन कप शक्कर ऐड करेंगे, दो से तीन कप पानी, वन टेबलस्पून इलायची powder, one tablespoon yellow food colour डालकर मिक्स करेंगे। देखिए, शक्कर अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब चाशनी में एक से दो नींबू का रस डालकर मिक्स करेंगे। यहाँ पर एक से दो बूंद रोज़ एसेंस ऐड करेंगे, जिससे इसमें खुशबू हो जाएगी। चाशनी बनकर रेडी है। हमें चाशनी के तार नहीं बनाने हैं। अब पैन में एक से दो कप घी ऐड करेंगे। घी को गरम कर लेंगे। घी गरम हो चुका है। मालपुओं को हम घी में तलने के लिए डालेंगे और इसे लो फ्लेम पर ही तलना है। इसको अच्छे से तलने के लिए इसके दोनों तरफ घी डालेंगे। फ्रेंड्स, मालपुए फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे सर्विंग के लिए प्लेट में निकाल लेंगे।
बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुए हैं। मालपुओं को चाशनी में पंद्रह से बीस मिनट तक डाल देंगे। देखिए मालपुए कितने अच्छे से रेडी हो चुके हैं। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुए हैं। मालपुओं को प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मालपुए बनकर रेडी हो चुके हैं। मालपुए बहुत ही अच्छे लगते हैं और बहुत ही डिलीशियस बनते हैं। आप भी इस रेसिपी को रक्षाबंधन के शुभ अवसर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।